साठ के बाद भी आप ठाट कैसे ले सकते हैं? इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप सही पेंशन स्कीम का चयन करें और साथ ही क्योंकि रिटायरमेंट के बाद सबसे बड़ी चुनौती जो होती है वो ये होती है कि आपके पास एक फिक्स्ड इनकम यानी मंथली बेसिस पर पैसा आता रहे। इसके लिए हम आपके लिए एक खास कैलकुलेशन लेकर आए हैं। हम यहाँ पे बात करेंगे NPS यानी national pension system के जरिए आप कैसे ना सिर्फ करोड़पति बन सकते हैं बल्कि आपकी एक fixedincome यानी पेंशन हर महीने कैसे आ सकती है। तो हमने इसको जो कैटेगराइज किया है वो हमने दो हिस्सों में किया है। एक तो हमने जो कैटेगराइज किया है वो 21 साल की उम्र के, के हिसाब से किया है और एक 35 साल की उम्र के हिसाब से किया है। तो सबसे पहले हम लोग 21 की बात कर लेते हैं। ये देखिए उम्र जो है 21 साल, क्योंकि शुरुआती उम्र है तो हम लोग सबसे पहले 21 पर आते हैं। आपने यहाँ से इन्वेस्टमेंट शुरू करी NPS में, उसके बाद मंथली इन्वेस्टमेंट कितना किया, क्योंकि शुरुआती जॉब लगी तो बहुत ज़्यादा हम इन्वेस्टमेंट के यहाँ पर कैलकुलेशन नहीं लेके आए। शुरुआत में आपको सिर्फ दो हज़ार रुपये हर महीने इन्वेस्ट करने होंगे। उसके बाद उनतालीस साल में आपका कुल योगदान कितना होगा, नौ लाख छत, नौ लाख छत्तीस हजार रुपये। ये आपका कुल इन्वेस्टमेंट हो गया कि आपने कितना किया। अब ये देखिए निवेश में कुल अनुमानित रिटर्न कितना हुआ, ये हुआ दस प्रतिशत। दस प्रतिशत हम एक लमसम मान के चल रहे हैं कि आपको दस प्रतिशत के हिसाब से आपको एक अनुमानित रिटर्न मिल गया है। अब इसके बाद क्या करना होगा, देखिए अब, अब यहाँ पर देखिए कि दस प्रतिशत आखिर ये हुआ कैसे, इसके पीछे का रीजन क्या था, नौ लाख आपके जो नौ लाख छत्तीस हजार रुपये बने वो आखिर बने कैसे। तो यहाँ पे आपको क्लैरिटी लेनी होगी इसके पीछे क्या है। देखिए अब आपका मैच्योरिटी पर कुल रकम कितना हुआ, ये हुआ एक करोड़ पंद्रह लाख रुपए, एक करोड़ पंद्रह लाख रुपए। ये देखिए कितनी ज्यादा हुआ। अब इसके पीछे का लॉजिक क्या है, मैं हमेशा आपको समझाता हूं कि इसके पीछे दो रीजन है। सबसे पहला मैंने जो पुराने शोज में भी बताया कि power of compounding, power of compounding जो होती है बहुत काम की चीज होती है, ब्याज पर ब्याज मिलता है। दूसरी चीज क्या है यहाँ पे, दूसरी चीज है कि आपका, आप जो एसेट क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं। टीयर टू में अगर आप लिक्विडिटी अपने गोल्स को पूरा करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या है, टीयर टू में आपको बहुत ज़्यादा सोच समझ कर रणनीति के हिसाब से आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। आप, आपका माइंडसेट क्या है, आप कैसे निवेश कर रहे हैं, या तो आप एग्रेसिवली कर रहे हैं या कंजर्वेटिव तरीके से कर रहे हैं, ये आपको समझना होगा। अब देखिए एनुटी परचेज पर आ गया। अब, अब एनुटी के तौर पर हम साफ तौर पर समझे तो एनुटी एक तरीके से आप इसको आसान भाषा में समझ सकते हैं कि ये आपकी पेंशन है। तो आप कितना पैसा निकालेंगे, अब एक करोड़ पंद्रह लाख रुपए तो सीधे एक बार में नहीं निकाल सकते। तो सरकार के नियम साफ तौर पर कहते हैं कि आप मिनिमम चालीस प्रतिशत आपको एनुटी के लिए छोड़ना पड़ेगा, यानी साठ प्रतिशत आप निकाल सकते हैं, चालीस प्रतिशत आपको पेंशन का हिस्सा इसमें से बनेगा। अब वो कि, कितना बनेगा, कैसे बनेगा, वो भी मैं आपको उसका गणित समझा देता हूं। अब देखिए अनुमानित रेट एनुटी का कितना है, छह प्रतिशत। अब छह प्रतिशत कैसे हुआ, देखिए अब, अब आप देखेंगे अपने नौ लाख जो हमारी छत्तीस हजार रुपए की जो स्कीम थी, मैंने आपने जो टोटल योगदान दिया था उसका आप चालीस प्रतिशत मानिए, चालीस प्रतिशत का जो, जो छह प्रतिशत जो होगा वो आपका बनेगा कुल पेंशन, यानी कि twenty three thousand forty three rupees पर महीने के हिसाब से आपकी पेंशन बन जाएगी। तो ये तो बात हो गई इसकी। अब हम आगे बढ़ते हैं दूसरे एज ग्रुप जो मैंने इक्कीस की बात की थी और उसके बाद जो पैंतीस की एज ग्रुप की बात करते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब पैंतीस के एज ग्रुप में क्या है देखिए वो भी देख लेते हैं एक बार।
तो देखिए हमने यहाँ पे उम्र का तय कर लिया कि 35 साल की उम्र है। अब मंथली इन्वेस्टमेंट कितनी है, अब यहाँ पे हमने थोड़ा ज़्यादा ले लिया क्योंकि देर सवेर याद हुआ कि भाई NPS में निवेश करना है, तो हमने यहाँ पे इसको पंद्रह हज़ार रुपये ले लिया है। अब पंद्रह हज़ार रुपये जब हमने लिया तो उसके बाद मंथली इन्वेस्टमेंट ये हो गया, तो 25 साल में कुल योगदान कितना हो गया, क्योंकि 60 तक आप निवेश कर सकते हैं, 60 साल की उम्र तक, तो 45 साल आपका 45 लाख रुपए आपका कुल यहाँ पर ये निवेश हुआ। अब अनुमानित रिटर्न हर बार की तरह आपका जो है 10% ही रहा कि 10% के हिसाब से आपको रिटर्न मिल रहा है। अब 10% के हिसाब से आपका कॉर्पस कितना तैयार हो गया, अब आप यहाँ पे भी देख लीजिए, मैं आपको बताता हूँ कितना कॉर्पस तैयार हुआ। ये करीब 2 करोड़ रुपए हो गया। जी हाँ, 1 करोड़ नहीं, 2 करोड़ मैच्योरिटी पर आपके 2 करोड़ रुपए हो गए। अब हमने यहाँ पे क्या किया, अब 2 करोड़ तो पूरा नहीं निकाल सकते, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था। इस बार क्या किया, एनुइटी परचेज जो है हमने 40 की जगह 50% रख दिया कि अगर किसी को ज़्यादा पेंशन बनवानी है तो वो इस तरीके को अपना सकता है। 50% हो गया। अब मैंने आपको फॉर्मूला बनाया था कि जो अनुमानित एनुइटी रेट होता है कि किस हिसाब से आपको आपको कुल मिला के पेंशन मिल सकती है। अब ये देखिए 60 साल के बाद आपको पचास हजार रुपये से ज़्यादा की पेंशन मिलेगी। तो ये इसका पूरा कैलकुलेशन था कि कैसे NPS के जरिए आप निवेश कर सकते हैं और फिर 1 करोड़ नहीं बल्कि 2 करोड़ रुपए भी अपना एक कॉर्पस इकट्ठा कर सकते हैं। पैसा तो 1 करोड़ रुपए होगा ही होगा, पैसा आपके करोड़ रुपए आएगा और उसके साथ ही आपका एक फिक्स पेंशन भी बन जाएगी।
वीडियो पसंद आया तो हमें लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।